लीजिए सुनिए H H Munro द्वारा लिखी कहानी the open window का हिंदी में अनुवाद, मेरी यानी गरिमा की आवाज़ में। मिस्टर नटल स्वास्थ्य लाभ लेने के लिए गांव में रहने नए नए आए थे। उनकी बहन ने उन्हें कुछ लोगों के पते दिए थे जिससे उन्हें जान पहचान बनानी थी। आज वे मिसेस सेपल्टन के घर आए थे। उनकी भतीजी वेरा ने उनका स्वागत किया और मिस्टर नटल को बताया कि उसकी आंटी कुछ ही देर में आती होंगी। वेरा ने पूछा कि क्या वे पहले से उसकी आंटी को जानते हैं। इस पर मिस्टर नटल ने कहा कि नहीं, वे उनके बारे में कुछ नहीं जानते। मिस्टर नटल को सिर्फ उसकी बहन ने एड्रेस ही दिया था। मिसेस सेपल्टन शादीशुदा हैं या विधवा, उनके कितने बच्चे हैं, वो कुछ भी नहीं जानते थे। पर उस कमरे को देख के लगता था कि उसमें कोई पुरुष अवश्य रहता होगा। वेरा ने कहा, तो फिर आप उस हादसे के बारे में नहीं जानते होंगे? कैसा हादसा? वही जो तीन साल पहले आज ही के दिन हुआ था। आप वो खुली हुई बड़ी सी खिड़की नुमा दरवाज़ा देख रहे हैं। आप सोच रहे होंगे कि इतनी गर्मी के मौसम में वो खिड़की इस दोपहर में क्यों खुली है। आज ही के दिन तीन साल पहले मेरे आंटी के पति और उनके दो छोटे भाई शिकार खेलने गए थे और वे कभी वापस लौट कर नहीं आए। वो बहुत ही डरावनी दोपहर थी और वे सारे अचानक ही लापता हो गए, यहाँ तक कि उनके शरीर भी नहीं मिले। यही सबसे अजीब बात थी। मेरी बेचारी आंटी हमेशा सोचती हैं कि वे किसी दिन वापस ज़रूर आएंगे और वे उसी खिड़की नुमा दरवाजे से चलकर अंदर आएंगे। उनका प्यारा कुत्ता भी उनके साथ ही गया था, इसलिए वह रोज़ इस खिड़की को खोल के रखती हैं जब तक शाम न ढल जाए। मेरी आंटी मुझे अक्सर बताती हैं कि किस तरह उनके पति सफ़ेद रंग का रेनकोट और बंदूक लेकर गए थे और उनका छोटा भाई उन्हें चिढ़ाने के लिए हमेशा एक गाना गुनगुनाता था। इस गाने से मेरी आंटी बहुत चिढ़ती थी। वेरा कहती है कि उसे अक्सर ऐसा डरावना एहसास होता है कि किसी शाम वे सारे अचानक ही चले आएंगे। तभी वेरा की आंटी कमरे में आ जाती हैं और अपने देर से आने के लिए क्षमा मांगती हैं। वो कहती हैं कि वेरा तो बहुत दिलचस्प बातें करती है, उसने उन्हें बोरियत का एहसास नहीं होने दिया होगा। फिर वो कहती हैं, मैं आशा करती हूँ कि आपको इस खुली हुई खिड़की से कोई आपत्ति नहीं होगी। दरअसल मेरे पति और मेरे दो भाई शिकार खेलने गए हैं, वो बस आते ही होंगे। मिस्टर नटल का डर और बढ़ता जा रहा था। वह चाह रहे थे कि अब इस मुद्दे पर और कोई बात ना हो, पर मिसेस सेपल्टन बार बार उस खुली खिड़की और उसके आगे सुंदर बगीचे को ही देखती। आपको पता है मिस्टर नटल, डॉक्टर्स ने मुझे किसी भी तरह के मानसिक तनाव से बचने के लिए कहा है। साथ ही मुझे आराम करने की सख्त हिदायत दी है। मेरी तबीयत ठीक नहीं रहती ना, इसलिए।
मिस्टर नटल की नज़रें वेरा पे पड़ती हैं जो खिड़की के बाहर डर से देख रही थी, तो वो भी बाहर देखने लगते हैं। शाम ढल रही थी और उन्हें तीन पुरुषों की आकृतियां आती हुई दिखाई देती हैं, जिनके हाथों में बंदूक थी और एक आदमी के कंधे पर सफ़ेद रेनकोट था। एक छोटा कुत्ता भी उनके साथ आता दिखाई दिया। बड़ी शांति से वे घर की तरफ चले आ रहे थे, तभी वही गाना गुनगुनाने की आवाज़ आती है। मिस्टर नटल की डर के कारण बुरा हाल था। उन्होंने अपनी छड़ी को जोर से पकड़ लिया और वे उस कमरे का दरवाज़ा खोलकर कंकड़ पत्थर से होते हुए सामने के मुख्य द्वार की तरफ तेजी से भागे। वे इतने हड़बड़ाए हुए थे कि एक साइकिल सवार उनसे टकराते टकराते बचा। हम सब आ गए, कहते हुए वे तीनों अंदर आए। उनके जूतों पर मिट्टी लगी हुई थी। मिसेस सेपल्टन प्रसन्नतापूर्वक उठी और बोली, आओ मेरे प्यारों। वे पीछे मुड़ी कि मिस्टर नटल को सबसे मिलवाएं, पर वो तो बिना अलविदा कहे ही चले गए थे। अरे मिस्टर नटल कहाँ गए? अरे वो तो ऐसे गायब हो गए जैसे उन्होंने कोई भूत देख लिया हो। वेरा ने अपनी आदत अनुसार फिर से मन घड़न डरावनी कहानी बनाना शुरू कर दिया, जैसे कि उसने मिस्टर नटल को सुनाई थी। वह बोली, वो मिस्टर नटल ना कुत्तों से बहुत डरते हैं। वो अभी मुझे बता रहे थे कि एक बार जंगली कुत्तों ने उन्हें ऐसा दौड़ाया ऐसा दौड़ाया कि वे कब्रिस्तान पहुंच गए। और फिर ना, इसी तरह से वेरा दिलचस्प और डरावनी कहानियां सुनाकर अपना मन बहलाती और दूसरों के मन में डर पैदा करती। अभी आप सुन रहे थे H H Munro द्वारा लिखी कहानी the open window. ये कहानी आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। कहानी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Bye for now.